स्वाध्याय टीवी डॉक्टर बाबा साहिब आमबेडकर ओपन युनिवर्सिटे नमस्कार विद्यार्थी मित्रों डॉक्टर बाबा साहिब आमबेडकर ओपन युनिवर्सिटी ना जोतीर में परिसर्णा स्वाध्य टीवी मां आपनो हार्दिक स्वागत छे आजे आपने डॉक्टर बाबा साहे बामेट कर ओपन उनिवर्सिटी द्वारा चालता बैचरल अप लिबरेरी और इन्फरमेशन सायंस अभ्यास क्रमना पेपर एक लिबरेरी और सोसाइटी क्रंथाल अने समाज एननु यूनिट एक ग्रंथाल अने माहिति केंद्रो नी भुमी का समाज माटे ग्रंथाल अने माहिति केंद्रो नी भुमी का विशे चर्चा करीशू दा रोल अफ लाइपरेरी और इन्फरमेशन सायंटर इन मौडन सोसाइटी ग्रन्थालायों औने Information Center नी सु भूमी का छे एवी से आजे आपड़े विकते चर्चा करीशू विकास लक्षी धियों ने पावंवा जन जिवन ना स्तर्मा सुधारो लाववा तथा देश औने राज्यों ना जुदा जुदा स्वरू पुमा उपलप्त सांस्कृतिक वार्षाव ने जाडवा औने जाणवा माटे क्रन्थालायों औने क्रन्थालाय सेवावनी आवशक्ता चे क्रन्थालाय सिक्षण महीती मनोरंजन ज्यान औने संशोधनना क्षित्रमा जुदी-जुदी सुवीधाव आपे चे ग्रंधालायमा आपी राष्ट्रना सामाजिक अने आर्थिक उद्थान अने बौधिक विकास माटे सेवा आपे छे आधुनिक समाजमा मानुवीनी बद्धिच प्रवरुतियोनु आयोजन संस्था उद्वारा थाई छे अज बधाज मुख्य अने सामाजिक कार्यो अने संगठनुनु संस्था करण केंद्रीय करण करवा मा आवे छे पची ये आर्थिक कारेकरम होय के स्वास्ताय सेवा, सिक्षण होय के संशोधन, व्यापार व्यवस्ता होय के उद्योग, परियावन नी सुरक्षा अथ्वा सनरक्षण नी व्यवस्ताने पन संस्थाओ अने संगठोनना मध्यम्ती संपन्य करवामा आवे छे ग्रंथालोयो तथा अन्य एवी जानेती संस्थाओ महीती केंद्रो जेवी की संस्थाओ छे, जे प्रलेकोमा अभीलेक बद्ध महीतीनु ग्णान एकतरीत करी, संग्रह करी, तेनी प्रवसेस करी व्यवस्तापन वीत्रोन तथा प्रसारण करेचे, केमकि ए ग्णान अने महीत अनेक नानी व्यवस्ता करेचे, ते समाज माटे महत्वपून होई छे, आधुनिक समाज नी आवशक्ता, आधुनिक समाज नी आवशक्ता सुचे ये विश्चे जो ये तो आधुनिक समाज मां सब्वे तरीके आपने तेनी विबिन्न जवाबदार जुदी जुदी आवशक चेवी के आध्यात्मिक और वैचारीक प्रवरुतियो, सांस्कृतिक और संद्रसास्त्रिये प्रवरुतियो, मानव जीवन ने सू संस्कृत और उज्वल शिल बनावे चे, फूर्सद और आरामना समन्मा मानवी ने मनोरंजन नी आवश्रक्ता होई चे, त्यारे जे रचनात अने प्रती स्पर्धात्मक प्रक्रियाओ माटे उप्रुक्त सुविधाओ अने साधनों उपलब्द ना होयतो तेनू ध्यान बिजी नकारात्मत अने विनाशात्मक दिशातरप आकर्शाई चे, जेना थी व्यक्ति सू संस्कृत संपने येवो पून जीवन व्यतीत करी श अलक्ष जीवन ना एवा सूनिस्चित आवशक मुल्यो पर भारापे चे, जेनू पालन पन आवशक छे, आ उद्देशने प्राप्त करवा माटे आवशक सुविवस्था करवी ये समाजना सब्यनू साहमोईक उत्तरदाईत्व अने करतव्य पन चे, समाज द्वारा स्था संस्थाओ थई, जुदा जुदा उद्देशनी समाज पहले थी अनेक संस्थाओ नी स्थापना करी चे, सामाजिक संस्थाओ मा सैक्षणिक संस्थाओ जे विद्ध्याले, महा विद्ध्याले औने विश्व विद्ध्याले, संसोदन संस्थाओ, सांस्रूतिक संस्थाओ, ललीत अकादमियो तथा मनोरंजन नी संस्थाओ व्यापारीक अने अउद्योगीक संकांठनो बगेरे संस्थाओ प्रांत आ प्राकानी अन्य सामाजेक संस्थाओ छे ग्रन्थालाए पन आ प्रकारनी संस्थाओ चे दरेक संस्थाओ समाजनी मात्र एक अथवा केटली कणे गांटे आवश्चक्ताओनी पुर्ती माटे प्रहत्नशिल होई चे जारे ग्रन्थालाए बधाज प्रकारनी आवश्चक्ताओनी पुर्ती करे चे तमे ओई विध्यालेईना विध्यार्थी होय तो तमारू मुख्य काम सबंधित कक्षानू ग्ण्याय प्राप्त करवान होय छे, जेना ती शिक्षकना मौखिक प्रत्यायन तथा किटलाट निर्धारीत आठ्य पुस्तकोना अध्यान ती संपन्न थत्तु होय छे, परंतु ग्रंथालाईना उप्योत्ती अनेक विषयो अने विषयो प्रकरणों ने सबंधित एवा पुस्तको अने तेमार हेलू उग्णान मेडवी शकाई छे, ग्रंथालाई आधुनिक समाजना उप्योक करतानी बधाज प्रकार नी आवशक्तावनी पुर्ती करवा माटे सक्षम होय छे, ग्रंथालाई अने शिक्षण, ए विषय जो येतो शिक्षण अउप्छारिक अने औन अउप्छारिक बे प्रकार्नों होय छे, आउपचारिक सिक्षण एचे के जे कोई विद्याले, महा विद्याले के वीश्व विद्याले व्यक्तिकत दोराणे विद्यार्थी तरीके और प्रत्यक्ष रूप मा सिक्षक विद्यार्थीना संपक्त द्वारा प्राप्त करी शकाई छे परन्तु अन अउप्चारिक सिक्षण पद्धती मां सिक्षण सैक्षणिक संस्था पर आधारित वतु नती पाण दूरवर्ती सिक्षण पद्धती द्वारा निर्धारित पाठकमोनो अभ्यास ना माध्यम्ती स्तेम सिख्वानी अन पद्धती योद्वारा अत्वा स्वाय धन्नी मदती सिक्षण प्राप्त करवानी विधी ने अन अउप्चारिक सिक्षण पदती घहवाई छे प्चारिक शिक्षण पत्यती वीचे चोईये तो प्चारिक शिक्षण नी दरेक संभ्षा पची ते विद्यालाई, महाविद्यालाई के विश्व विद्यालाई होई दरेक ने पोटा ना अलक ग्रंतालाई अवश्यक्त होई छे जे विश्यवना अभ्यास्नों सिक्षण अपातु है तेने सबंदित पुष्तको संदफ ग्रंथौनों जंगर ते ग्रंथाले में होई छे प्रात्मिक सिक्षण ना स्थर्नी शाड़ाना ग्रंथाले माँ वर्ग शिक्षक ने पुरक बनवा माटे ग्रंथाले सेवा अधि आवश्यक छे ग्रमशह महाविद्याले अने वीश्व विद्याले उनिवर्सिटी मापन ग्ण्यान उपपारजन कराववानी प्रक्रिया अथ्वा वर्ग सिक्षक अध्यनी परमपरा पन ग्रंथाले साथे सुसंगत्वावी चोईये बौधीक विकास प्रोसाहित करवामा ग्रंथाले नो फाडो नी संदेश चे विध्याले महाविद्याले अने वीश्व विद्याले ना ग्रंथाले उप्रांत अउपचारिक सिक्षण मा मददरुप्थवानु उत्तर दाइद्व सार्वजनी क्रंथाले नो पण चे आती सार्वजनी क्रंथालायो पण सबंधिक शित्रमा विस्तारमा सिक्षण संस्तावना विध्यार्थिवो तथा सिक्षकों माटै सैक्षणिक तेमा जुदा जुद्या अभ्यास करमो सबंधिन पुस्तकों अने अन्य वाचन सामगरी नो संग्रह करवो चोईये तेमने सरवडताती वाचन सामगरी प्राप्त थाय तेवा प्रयत्न करवा चोईये अन उप्चारिक सिक्षण ऋए वीशे चोईये तो अन उप्चारिक सिक्षण प्रकरियामा शिक्षक नी मदद अलपरपणवाणमा होई छे जारे ग्रंथालोय नी भुमिक्या मुख्य होई छे आविस्थिती माँ विध्यार्थिवे ग्न्यान उपारजन मात्र स्वाद्धाहेना माध्यम्धी करवू पड़े छे आदीशा मा अपचारिक सिक्षण संस्थाओना ग्रन्थालोईनी जम सार्वजनिक ग्रन्थालोईनी भुमिका खुबज महत्वनी जे सैक्षणिक संस्थाओना ग्रन्थालाई अन उपचारिक सिक्षण पद्धती हेठण ना विद्यातियोंने माटे ग्रन्थाले सुविधा इवी रिते सरण बनावी जोईए के चे मूड तेमाज प्रात्मिक उप्भोग्थाना हितने असर कारक बने विश्व विद्यालाईनों मुख्य ग्रन्थाले अने विभागिये ग्रन्थालोईनी स्थापना करवी जोईए सिक्षण समुधाईनी साथे साथे अनौपचारिक सिक्षण ना विध्याथोने पण विश्वे विध्याले ग्रंथालाई अने विभागीये ग्रंथालों ना उप्योगनी परवानगी अप्वी चोईये अनुप्चारिक शिक्षण माटे जरूरी मदद औने सुवीधाओ उपलप्त करी आपवामा सार्वजनी क्रंथाले पद्धतिनी मुख्य जवाब जारी छे सार्वजनी क्रंथालोईनी सुवीधानोला प्राप्त करवो धरेक नागरीकेनो अधिकार छे आ फरज पूरी करवामाटे सबद्धित शित्राना अनुप्चारिक शिक्षण ना विद्याड्थोनी जरूरयातने अनुरूप पुस्तको अने पत्रिकाओ सामाई करो ब्राप्त करी तेनो संग्रह करवानो प्रहास करवो जोई अनोपचारिक सिक्षण पतेती ना कार्यक्रमोनी सफड़ता माटे सुरूद्राड सार्वजनिक ग्रंथाले पत्ती विक्सावानी आवश्यक्ता रहेचे निरक्षारोंने सिक्षण एवीशे जोयतो आधुनेक टेक्नोलजी नो असरकाराक प्रभाव चे द्रश्य, स्त्राव्य साधनों, खास करीने विडियो टेप ना माधम्थी सिक्षण ने दरेक घरना दर्वाजे लाई जवु शक्य बन्यूँ छे आ साधनाना माधम्थी निरक्षारोंने सिक्षित बनावा माटे सार्वजनीक ग्रंथालायोंनी विशेश जवाबदारी छे आ माटे तेमने विद्या, उपार्जन, क्लबों औने मौखीक प्रत्तायन कारेक्रमोंनों आयजन करवु चोये बीजु चोये तो कारियरत समोना वर्गने सिक्षण, कारियरत समोनना वर्ग माटे ग्रंथालीनी सैक्षणिक भुमी काचे पोताना कारेक्षेत्रने सबंदित जुधा जुधा वेश्वसायों मा सनलग्न व्यक्तियों आने जर्मिकोंनी आवशक्ता प्रामाने ग्रंतोनों एडले पुस्तकोंनों संग्रह करूँ चोई आवा पुस्तोकों ना ब्यास्त वारा सबंधित उप्भोगता कारेक्षेत्रमा वधुमा वधु शिक्षित औने अध्यतन माहिदिती परिचित वनी पोताना कारिये कुषडता विधारी शकेचे औने एमनी उत्पादन करतामा ब्रुद्धी धाईचे सार्वजनिक करंथालोय आदिशामा सयोकरी भुमीका बजवी जोए सारीरीक विकलांगोनू सिक्षण विकलांग लोकोने माटे सैक्षणिक संस्थाओनी सापना करवा समाज औने सरकार नी एक विशेश औने आवश्यक परत छे एवी संस्थाओ द्वारा अध्यन अध्यापन सामागरीनो संग्र करवामा आवे चे अन्य भौतिक सुविधाओ प्राद नेत्रहिन अंद वाचको उप्भोकताओ माटे ब्रेन लिपीना पुस्तको औने अन्य प्रकार नी सिक्षण सामागरी पन सार्वजनिक ग्रंथालो मा वसावामा आवे चे ते सुलब बनावामा आवे चे आवी संस्थाओना ग्रंथालों मा आप्रकार नी सामागरीनो संग्र आवश्यक होई चे विकलांगोने आ सामागरीनों उप्योग मा मदद करी तेमने सिक्सित बनावी औने पुन स्थापित करवानी फरत समाजनी चे संशोधन मां ग्रंथाले शोध तेमेद चंशोधनी क्रिया प्रक्रियोंने समर्धन आपफ़ामा ग्रंथालेवनी एक महत्वपुना भुमिकाचे शंशोधन मांटे माहीतियने ग्णानी प्राप्तिकरी अफ़ी उप्रांत जानकारी अप्वी ए अधी आवश्यक छे नविन्तम ग्णान मोट्टे भागी सामाईको संशोधन अहवालो तेमच आवा अन्य प्रकाशनोंना मध्यम्धी प्रसाधित करी शकाई छे सोध संशोधन कटी संस्थाओ के करेक्रमने प्रोच्चा नाप्पा माटे आवी संस्थाओना ग्रन्थालों मा सबंदीत दरेक वीशेना पुस्तको प्रकाशनोंनो संग्रह होवो छोई आधिशा मा विश्व विध्यालाई गरंथालायो शन्षोधन संस्ताओ गरंथालायो तथा अउध्योगिक संस्ताओ ना शोध औने विकास ना हितु माटेना विभागिये गरंथालानू योगदान अति महत्व पुण होई छे संशोधन नी द्रश्टिये ग्रंथालाईनु प्रदान महत्वनु छे मान्मिय विध्याओ अने सामाजिक विध्याओ ना क्षेत्रों ने सबंदित संशोधन प्रक्रियामा सार्वजिन ग्रंथालाईनी भुमीका पण अत्यंत महत्वा पुणा होई छे सांस्कृतिक प्रवरुथियो मां ग्रंथालाई शांस्कृतिक प्रवरुथियो मां ग्रंथालाई सांस्कृतिक प्रवरुथियो मां ग्रंथालाईनु शुर्य योगदान छे जोई तो ग्रंथालाईनु प्रतम सांस्कृतिक प्रदान ए होई छे कि मानव जात्तीना प्रक्षित राखवो जे पुस्तको तेमाज अन्य प्रालेखोमा साच्चवामा आवेलो होई छे ग्रन्थालाईनी सांस्कृतिक फुमीता बे द्रश्टिकोन थी महत्वनी छे एक एमा रस्धरावता व्यत्योंने पुस्तको हाथ वगा करावी अप्पा जे थी तेवो सर्ज क्षणात्मक सिद्धी करई शके, बीची टेम्ना संधर्य बोध अने मुल्ण्यांक करनिंग शम्त अविक्सी सके माहिती प्रसार्मा ग्रंथालाई माहिती प्रसार्मा ग्रंथालाई नी सुभी मिल्का चे एवीशे चो ये तो पुस्तक संग्राना अध्यमती ग्रंथालाई उने ग्नान अने माहिती ना विशाल बंडार्नू निर्मान करे चे शंशोधक, सिक्षक, विध्यार्थी, प्रशाशक, अउध्योकिक अने व्यापारिक प्रबंधको, शिल्पकार, उध्योग, साहशिक, खेडू, कार्खाना नाकारीकर अने खेत मजुर माही वगेरेने माहीतिनी आवश्यक्ता होय छे जेना थी ए पोताना व्यावसायमा सफड़ता प्राप्तकरी शके छे पोताने वदू सक्षम बनावी शके छे ग्रंथालयो, लोकोनी सामाजीक अने आर्थिक माहीति लक्षी जरूरिया तो पुरी पाड़े छे ग्रंथालय पोताना पुस्तक संग्रमा रोजगार लक्षी माहीति आपता पुस्तको पन राखे छे टुंक मां ग्रंथालयो ने सुवेवस्तित माहीतिनी सम्बुद्ध राखवानो प्रयत्न थाई छे समाशना सभ्योनी वर्त्मान तथा संभवित मागने सबंधित माहिती उपलब्द करावीश काई छे धार्मिक तथा अध्यात्मिक संस्थावमा ग्रंथालाई एमा धार्मिक संस्थावमा ग्रंथालाना फाडवीशे जो ये दो धार्मिक पुस्तको अध्यात्मीक पुस्तको सैध्धानितिक द्रश्टिकोन तेमच विचार धाराओ प्रती पादन करता पुस्तको तेमच अन्य सास्वत मुल्यानू पुस्तको जे क्लासिक पुस्तको छे तेना ती जिग्नाश्यों नी अध्यात्मीक धार्मिक वैचारिक तेमा नहीतिक मुल्योनी माहीती ज्ञान पिपासा संतोष आई छे दरिक ग्रंथालायों मा आप्रकार ना पुस्तको वसावा जरूरी छे आ पुस्तको थी लोको ने उच्च आदर्शो तरप अभिमुक करी शकाई छे एमना मनमा मुल्योनो संचार थाई शके छे मनोरंजन तथा फुर्सदना समयमा ग्रंथालायों विशे जो येते कोईपन समुदायना सभ्यों माटे फुर्सदना समयनो सदुप्योक करवो अती महत्वनों छे फुर्सदनो सदुप्यक्थवाती समुदायना सभ्योंने फुर्सदना समयमा नकार आत्मक तथा विनाशकारी करालमा जोडाता रोकी शकाई छे नवल कठा तेमज सहितेना विवित्स्वरुपो धरावता पुस्थको जुदी जुदी कड़ाव सबनित पुस्थको प्रवास्वाणन सहित्य जीवन्चरित्रो रोप्य व सामाईको उप्रांत मनोरंजना आत्मक सहितेनो ग्रंथालेना संग्रमा स्थान मलवू जोई उप्रान सार्वजनिक ग्रंधालाय माँ खास करीने स्वाज्ताय मनोरंजन तेमाज मनोरंजनात्मक स्पर्धाउना कारेक्रमनु आयजन कर्वू चोईए जयवी के संगीत, समाहरो, चितरस्पर्धा, वारतास्पर्धा, नाटको, परिसंवादो, काव्य पठण वगेरे कारेक्रमनू आयजन करवो चोईए ग्रन्थालाय अने परिवर्तन सिल समाज परिवर्तन सिल समाज मा ग्रन्थालाय नी भुमी का विशे चोईए तो आधोनेक समाज मा परिवर्तन ना अनेक काराणों होई चे परिênioम है ग्रंतालाय ना विकास्मापॅण व्यापक प्रमाण मां परिवर्तन आवी उचे परिवर्तन ना परिडामों और चोहितो परिवर्तन ना परिणामों विखे विचहरे तो चर्चा करे तो आधुनिक समाज मा माननव जीमन ना जुदा जुदा क्षित्रम मा तेमाज वर्गों मा जे परिवर्तन आवी रहुचे ते जो ये तो सव प्रतम वस्ति वधारानो प्रभा परिवर्तन नो मुख्य कारण चे बीचु चो येतो सामाजीक आर्थिक परिवर्तनों थी व्यावसाइक पद्धतियो बदलाई चे राजनेतिक स्वरुप तथा प्रणालियो सिक्षण सामगरी औने सैक्षणिक टेकनोलोजी ने सैक्षणिक परिवर्तन आणिँ चे विग्णान अने टेक्नोलोजी तथा समास्थास्त्र ने मानव विद्यान अक्षित्रों मा शंशोधन अने विकास ना फर्स्वरू परिवर्तन थयुँछे उद्योग औने व्यापारक्षेत्रे उतपाद औने वित्रोण, टेक्नोलोजी, विकास, मुल्यांकन औने अमलते मज़ वेचान औने वेचान कला वगेरेमा परिवर्थनो थाया छे व्यवसाय औने वानीचे उपर आयात औने निकासनी असर थायी छे ललित कलाओ, संगीत, प्रदशन, व्यवसाय, फिल्म उद्योग, उपग्रह, टैलिविजन, वगेरिक्षित्रों मा थायला परिवर्तनों पण एने यहां भारी छे ग्रन्थालेनी विस्तर्ती पुरक भुमीका, ग्रन्थालेनी विस्तर्ती पुरक भुमीका विशेच होईये तो, ग्रन्थालेना परंबर कार्यमा विशेश परिवर्तनावियू छे उप्भोक्तानी नविन प्रकार्नी माहिती मांगनी पूर्ती माटे चिल्ला 40 वर्षोमा अनेक नविन गतिवीदियो बदलाई छे जेनाथी अनेक क्रिया कलापू साधानो अने वीधियो प्रणाली ओती ग्रंथालेनी संपन्न करूँ पडे छे उप्भोक्तावनी नविन मांग माहिती पतितियो प्रलेक माहिती विस्टलेशन माहितीनो द्रडिकरण तथा पुन सम्वेश्थन कंप्प्यूटर वगेरे पर अधारित छे ग्रंथालायोनी आ विक्सित भुमीका अने परिवर्तन सिल योगदानने आधारे प्रसीद माहिती वग्नानिक रोबर्ट एच टेलरे जणावियू छे के ग्रुपाकात्मक भाष्यामा एम कहिवाई छे के टॉल्मीकालीन जगत जेमा ग्रंथालायोनी मुख्य रहियू छे चे कोपर निकल जगत तरप आगडवधी रहियू छे चे माहिती केंद्र माँ छे अने ग्रंथालाय एनना अनेक ग्रंथा मानो ग्रंथालाय तेना अनेक ग्रहो माना एक छे पहला ग्रंथालाय माहितीनु केंद्र मानवा मा आवतुतु चनी छारे बाजु उप्भोगता माहिती प्राप्त करवा माटे चक्कर मारता हता परंदु आजे महीतिक एंद्रस्थाने चे अने ग्रंथाले महीतिना संग्रह अने प्रचार प्रचार माटे महीतिनी जगत नी परिक्रमा करे चे छेले जोए तो आधोनेक समाज नी अनेक आवश्यक्ताओ चे चेविके सिक्षण, संशोदन, सांस्कृतिक विकास, अध्यात्मिक अने वैचारिक रियाओ, गमाद, गमाद, मनोरंजन वगेरे आवश्यक्ताओनी पुर्दी माटे समाज नेक संस्थाओनी स्थापना करी चे एमा ग्रंथालेनु स्थांत अत्यन्त महत्वनु चे अन्य संस्थाओ एक के बीजा प्रकानी आवश्यक्ताओनी पुर्दी करे चे परंदु, ग्रंथालाई बधाज प्रकानी आवश्यक्तावने समान रुप्ती पून करेचे, समाजनी सैक्षाणिक अने संशोधना आत्मक प्रवरुद्योने प्रुच्साहन सांस्कृतिक विखास, माही देनो प्रचाय प्रसार अध्यात्मीक अने संशोधना आत्मक दरेक सदीमा समस्त मानुए क्रियाओना आयोचन अने एनी सफड़तामा ग्ञान अने माहीती सदाय मददुर्प रहाचे, परंथु, विश्मी सदीना उत्राजमा माहीती अने ग्ञाननों विकास एक सशक्त साधन बन्यू अने अने कतिविद्योनों कैंद्रस्थान अने अनलजीना उप्योगने लिदे माहीतीनो संग्रह, प्रक्रिया अने व्यवस्थापन, संचय अने पुनःप्राप्ती भागोलिक अंतर होवाचता सरड अने सक्य बन्यू छे, आ माहीतीने जडप्ती अने सरड ताथी विश्वस्नी यरीते प्राप्त करी शकाई छे, आजे महीती अने ज्ञानने मूढ स्त्रोत्मा मानवामा आवे छे। आधुनेक समाजने महीती समाजनी संग्न्या पन अपवामा आवी छे। माही ती औने ग्णान नी अनेक आवस्च्छक्ता उनी पूरती उप्रुक्त संस्था गत्पद दीओ अने व्यवस्ता पून रूपती परिवर्तन थैचे ग्ण्यान अने माहिती नी आवशक्ता पुरी पाड़ी अनेक संस्थामा ग्रंथाले उस्थान महत्वननु बनियो रहुचे आजे आपना ग्ण्यान पिपासुनी अउपचारिक अने अउन अपचारिक सिक्षन परक्रिया संस्थान अने विकास सांस्कृतिक क्रिया कलापो अध्यात्मिक तेमज विचारात्मक शित्रो मनोरंचन अने उत्सव वगेरेमा ग्रंथाले नुँ योगदान अवरे रहुचे ग्रंथाले नी प्रभावशिल्तानो परिचे करवा मावयो छे माहिती टेक्नोलोजी ना विकास ना चमत कारो अने नित्य प्रती माहिती उप्पोगतावनी कक्षानी साथे साथे तेना विभीन उद्देशोनी पूर्ती माटे माहिती नी मांगमा थैला वधाराने कारणे आधोनेक समाच माहिती समाच तरप प्राणा करी रहो छे जेमा परिवर्थननी मुख्य धारा और परिवर्थननी दिश्यमा माही तेए अने ग्णान शक्ति साली साधननों कार्य करी रहाँ छे आजे आपणे वीचार धारावनुं विश्त्रु त्वनन करवामा आवियू क्रẫn्थालों ना योगदना मुल्ल्यांकन माटे आवी चार्धाराव आत्मसाथ करी ते अति आवश्यक्षे व्यावसाई क्रिया कलापो आने कार्यों नी जानकारी आने विकास माटे तमेचो कस ज्ञ्ञान विक्सावा माटे सक्षंबन्या आजे क्रंथालो ना योगदानी विवेच नापन करवामा आवी आजे आपणे क्रंथालोयनू समाज माँ सु भुमीकार रहेली छे कि समाज माटे तेनू सु उत्तरदाइटव छे सेक्षणी क्रंथालोयो करता सार्वचनी ग्रन्थालायोनी समाज माटे बहुच मोटे भुमी का रहेली छे ते वीशे आपणे चर्चा करी आजे आपणे लाइब्रेडी एन इंफर्मेशन साइन्स ना अभ्यास्क्रम नू पेपर एक ग्रन्थालाय अने समाज एनू युनिट एक ग्रन्थालायोनी भुमी का समाज माटे नी भुमी का वीशे चचा करी हावे फरे मडिशू आज माध्यम द्वारा नमस्कार